Everyone, once again welcome back on your YouTube channel Dangi Academy. जैसा कि आप लोगों को धातु, अधातु और उपधातु की वीडियो में प्रोवाइड करवा चुकी हूँ, अब उनके आधार पर या उनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस है वो आपको इस वीडियो में मैं प्रोवाइड करवा दूँगी। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो प्रैक्टिस है वो और अच्छी हो जाएगी कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। बट कभी भी क्वेश्चंस डायरेक्ट सॉल्व करने से पहले उसकी डिटेल में स्टडी आप कर लीजिए, तो उससे कोई भी टॉपिक आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। गुणों के आधार पर तत्वों को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है, यानी on the basis of properties. तो देखिए, यदि आप इंग्लिश मीडियम से हैं तब भी मैं आपको पूरे एक एक क्वेश्चंस इंग्लिश में ट्रांसलेट करके बताऊंगी, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। और बट यदि इसके बाद भी आप कोई चेंजेस चाहते हैं, यदि पूरा वीडियो ही इंग्लिश में चाहते हैं तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। तो गुणों के आधार पर तत्वों को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है या विभाजित किया गया है, तो देखिए जो on the basis of properties इनको थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। धातु वे तत्व हैं जिनमें धनायन बनाने की प्रवृत्ति होती है, यानी मेटल्स की आपको डेफिनेशन याद होनी चाहिए कि what is a metal. तो हमेशा ध्यान रखिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो metal होते हैं उनके ऊपर कैसा चार्ज आता है, पॉजिटिव, और जो नॉन मेटल्स होते हैं उनके ऊपर कैसा चार्ज आता है, नेगेटिव। क्यों आता है? क्योंकि इनमें कैपेसिटी होती है इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने की। हमेशा ध्यान रखिए, मेटल्स धातु, आप हिंदी वाले हैं तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं, धातु धन आयन, ठीक है, और अधातु पे आ जाएगा नेगेटिव आयन। तो ध्यान रखिए कि जो धातु वो होते हैं जिनमें कैसे आयन बनाने की प्रवृत्ति होती है, धन आयन बनाने की प्रवृत्ति होती है। ये डेफिनेशन से ही आपको समझ में आ जाएगा। वह धातु जो सामान्य ताप पर द्रव्य, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स में ये लगातार पूछा जाता है। तो इसका हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आप नाम याद रखिए, मरकरी, क्योंकि देखिए बहुत बार ये जैसे यहाँ पर पूछ लिया गया है, इसको हिंदी में नहीं लिखकर किस में लिख दिया गया है, इंग्लिश में ही रख दिया जाता है। तो आपको दोनों में नाम इसका ध्यान रखना है कि वो कौन सी metal है जो नॉर्मल टेम्परेचर पर भी या रूम टेम्परेचर भी लिक्विड स्टेट में पाई जाती है। तो हिंदी में से कहा जाता है पारा और इंग्लिश में से कहते हैं मरकरी। तो आप इंग्लिश में नाम इसका याद रखिए, आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा। निम्नलिखित धातुओं में से उत्कृष्ट धातु का उदाहरण है, यानी आपको बताना है यहाँ पर कि कौन सी जो नो, यहाँ पर आपको metal बताना है, उत्कृष्ट धातु कौन सी है यहाँ पर, जो आपका जीरो ब्लॉक वाले एलिमेंट है या नोबल जिन्हें कहा जाता है, नोबल एलिमेंट सबसे लास्ट वाले पीरियड के जो होते हैं, जिनका जो शेल होता है या आउटर मोस्ट शेल आप कह सकते हैं इनको, इनका ऑक्टेट वो फुलफिल्ड होता है, इसीलिए इनको कहा जाता है नोबल। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सी है वो metal जिसका ऑक्टेट पूरा कंप्लीट है। तो देखिए यहाँ पर वो कौन सी है, आर्गन, बेरियम, कैल्शियम या इन सभी में से आपको देख लेना है। तो यदि आपको पीरियोडिक टेबल अच्छे से लर्न होगी तो आप ईजिली इसको बता सकते हैं, और नहीं लर्न है तो इसके वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहाँ आप सर्च कर सकते हैं S block element, P block element और एफ ब्लॉक और डी ब्लॉक एलिमेंट। वहाँ पर बहुत ही सिंपल सी ट्रिक से आपको सारी पीरियोडिक टेबल इजी वे में लर्न हो जाएगी। तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है यहाँ पर option number D. Next question देख लेते हैं। तो इसका एक बार मैं आपको पूरी सीरीज भी बता देती हूँ कि किस टाइप से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर, आयरन धातुओं में से विद्युत की सर्वश्रेष्ठ सुचालक धातु कौन सी है? वैसे तो देखिए सभी कंडक्टर, तो यहाँ पर पूछा गया है कि सबसे बेस्ट कंडक्टर कौन सी metal है यहाँ पर, यानी किसकी कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा है, ये आपको बताना है। तो ध्यान रखिए यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जो कंडक्टिविटी होती है वो होती है सिल्वर की, बट क्योंकि ये जो metal है वो कॉस्टली होती है इसलिए इसका यूज़ ज़्यादा नहीं किया जाता। सबसे ज़्यादा कंडक्टिविटी किसकी होती है? सिल्वर की होती है। But most of them wire आपने देखे होंगे कॉपर के और एल्यूमिनियम के बने होते हैं, बट सबसे ज़्यादा कंडक्टिविटी सिल्वर की होती है, बट ये कॉस्टली है या महंगी धातु है इसलिए इसका यूज़ कम किया जाता है। निम्नलिखित धातुओं में से सर्वाधिक आघातवर्धनीय धातु कौन सी है? यहाँ पर मेलियाबल पूछी गई है आपसे कि सबसे ज़्यादा मेलियाबल प्रॉपर्टीज किस metal की है, तो ध्यान रखिए ये है आपकी गोल्ड की। किसकी है? गोल्ड की है ये सबसे ज़्यादा मेलियाबल प्रॉपर्टी। अब मेलियाबल प्रॉपर्टीज क्या होती है कि with the help of hammer जब आप उसको पीटोगे हथौड़े की हेल्प से तो बहुत पतली सी शीट से चादर में कन्वर्ट हो जाएगी, बहुत पतली लेयर में बिना ब्रेक हुए, इसे कहा जाता है मेलियाबल प्रॉपर्टी। तो ये सबसे ज़्यादा किस में होती है? सोने में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं को पतले तारों में खींचने की क्षमता को क्या कहते हैं? यानी कि मान लीजिए कोई metal है आपके पास, metal, और इसको आपने पिघला कर जब इसको खींचा तो ये बहुत पतले से तार में कन्वर्ट हो जाए, तो इस प्रॉपर्टी को क्या कहा जाता है? तो इस प्रॉपर्टी को कहा जाता है तन्यता, तन, तानना या तन्यता, और इंग्लिश में से कहा जाता है डक्टिलिटी। क्या कहा जाता है? Ductility. Convert into thin wire, इस प्रोसेस का नाम है डक्टिलिटी। तो ये भी किसमें सबसे ज़्यादा होती है? गोल्ड में होती है। ऐसी कौन सी धातु है जिनका प्रयोग बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है? फिलामेंट या तंतु, तो उस metal का आपको नाम बताना है जिसका यूज़ बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है। तो ये आपको मालूम होना चाहिए टंगस्टन का। क्यों किया जाता है इसका? क्योंकि ये क्या होती है? तापरोधी होती है, यानी कि इसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर प्रोवाइड करने पर भी ये पिघलती नहीं है, इसलिए जो बल्ब होता है उसका फिलामेंट टंगस्टन का बनाया जाता है। इसका सिंबल भी आपको याद रखना है, डब्ल्यू से इसको दर्शाया जाता है। निम्न में से कौन सा गुण सामान्यतः धातुओं द्वारा प्रदर्शित नहीं होता है? यानी कौन सी प्रॉपर्टी metal की नहीं है? तो देखिए विद्युत चालकता यानी कंडक्टिविटी भी होती है, ध्वनिकता सोनोरस प्रॉपर्टी भी है, तन्यता डक्टिलिटी भी है, यानी थिन वायर में इनको कन्वर्ट किया जा सकता है, चमकहीनता, आपको मालूम होगा जितनी भी मेटल्स होती हैं कुछ एक्सेप्शंस को छोड़कर सभी में शाइनी अपीयरेंस होता है, बट ये बोल रहा है कि शाइनी अपीयरेंस नहीं है, यानी डल अपीयरेंस है, तो ऐसी कोई प्रॉपर्टी मेटल्स में नहीं होती, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोना धातु का घनत्व मैग्नीशियम की अपेक्षा कैसा होता है, बराबर होगा कि कम होगा कि ज़्यादा होगा? तो देखिए जो सोना होता है उसकी जो डेंसिटी होती है एज़ कंपेयर टू पूछा गया है हमसे मैग्नीशियम से, तो इससे होती है ज़्यादा, क्या होगी, ज़्यादा होगी। एल्यूमिनियम धातु का उपयोग खाना पकाने के बर्तनों के निर्माण में किया जाता है। निम्न में से कौन से गुण एल्यूमिनियम के इस कार्य के लिए उपयोगी, यानी जो एल्यूमिनियम metal है उसके यूटेंसिल्स बनाए जाते हैं खाना पकाने के लिए, तो ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज एल्यूमिनियम में होती है जिसके कारण ये इस काम के लिए यूज़फुल होती है, कि उसमें कंडक्टिविटी हो रही है हीट की, या इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्टिविटी है, या डक्टिलिटी है, या उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत हाई यानी उच्च गलनांक, गलनांक को इंग्लिश में कहा जाता है मेल्टिंग पॉइंट। तो ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है, तो देखिए यहाँ पर दो दो प्रॉपर्टी आपको साथ में देखने को मिलेगी, तो उसमें से आपको बता देना है कि वो कौन सी प्रॉपर्टी। तो आपने देखे होंगे कि एल्यूमिनियम के बर्तन आप गैस पे खाना बनाएं, चूल्हे पे बनाएं, किसी पे भी आपने ऑब्जर्व किया होगा रखते से क्या वो पिघल जाते हैं, नहीं पिघलते, तो यानी नहीं पिघलते हैं that means उसका जो गलनांक है वो ऊंची यानी हाई मेल्टिंग पॉइंट है। तो एक ऑप्शन तो ये सही हो जाएगा। अब यदि आपको बाकी समझ में नहीं आ रहे हैं तो आप इस ट्रिक से पता लगा सकते हैं कि ऑप्शन नंबर फोर किस में है, तो ये सिर्फ आपको ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है। तो इस टाइप से भी कभी कभी आप, जैसे बहुत सारे बच्चे आपको बता देंगे हमने तुक्का लगाया, तो इस टाइप से देखिए डायरेक्ट तुक्का लगाने से तो हंड्रेड परसेंट चांस नहीं होते कि आपका आंसर सही हो जाए, लेकिन यदि आपको एक ऑप्शन बिल्कुल सही मालूम है तो इससे आप बिल्कुल नाइन्टी परसेंट उसके नियरेस्ट पहुंच सकते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एक और है उष्मीय चालक, यदि वो हीट की कंडक्टिविटी नहीं करेगा यानी उष्मा का चालन नहीं करेगा तो आपका खाना पकेगा ही नहीं, क्योंकि बर्तन गर्म ही नहीं होगा। तो ये दोनों उसके अंदर प्रॉपर्टीज प्रेजेंट होती है, इसलिए उसका यूज़ किया जाता है खाना पकाने के लिए। अगला क्वेश्चन, निम्न में से धातुओं के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कौन सी प्रॉपर्टी धातुओं में नहीं होती है ये आपको से पूछा गया है। तो आपको प्रॉपर्टीज मालूम होना चाहिए, धातु विद्युत और उष्मा की चालक होती है तो है, इनमें भंगुरता नहीं पाई जाती, पीटने पर धात्विक ध्वनि उत्पन्न करती है, ये भी बिल्कुल सही है। और ऑप्शन नंबर डी भी किनके गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, जब भी इनका यूज़ यूटेंसिल्स या बर्तन बनाने में किया जाता है। तो अब देख लेते हैं यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, कि इनमें भंगुरता नहीं पाई जाती है, ये ऑप्शन इसका गलत हो जाएगा। धातुओं के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। सोडियम तथा पोटेशियम मृदु धातुएं होती हैं। क्वथनांक बिंदु पर धातु अपनी द्रव अवस्था से वाष्प अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। यानी आप इसमें से रिलेटेड ऑप्शंस आपको बताने हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। सीजियम धातु का गलनांक बहुत कम होता है, साधारण ताप पर धातुएं पिघल जाती हैं। सही विकल्प आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही विकल्प है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो सीरियम है इसका जो गलनांक होता है यानी मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका बिल्कुल कम होता है। ये ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है क्योंकि नॉर्मल टेम्परेचर पर कभी भी कोई भी मेटल्स पिघलती नहीं है। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं कि जो सोडियम मेटल्स है आपकी, सोडियम और पोटेशियम, ये क्या है, ये मेटल्स जो होती हैं ये सॉफ्ट धातुएं होती हैं, बिल्कुल सही है। और क्वथनांक बिंदु पर धातु अपनी द्रव अवस्था में पहुंच जाती है। तो तीनों ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे होंगे ऑप्शन नंबर बी में, तो ये भी बिल्कुल इसका जो है सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अब हम, चांदी एवं तांबे के संबंध में सही कथन बताना। इनका प्रयोग ज्वेलरी तथा सजावट की वस्तुओं के निर्माण में किया जाता है। ये धातुएं विद्युत तथा उष्मा की सुचालक होती है, दोनों भंगुर होती है और इनमें धात्विक चमक नहीं होती। तो देखिए इसके रिलेटेड है कि चांदी और तांबे में ज्वेलरी और सजावट की वस्तुओं में इनका यूज़ किया जाता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी धातु ठंडे जल के साथ हाइड्रोजन गैस निकालती है, यानी ऐसी कौन सी धातु जब उसको उसकी रिएक्शन ठंडे जल के साथ में की जाएगी तो उसमें से हाइड्रोजन गैस बबल्स के फॉर्म में बाहर निकलेगी, यानी gives out hydrogen gas in the form of bubbles. आप ऐसे इसको याद रख सकते हैं जो भी बच्चे इंग्लिश मीडियम से। तो देखिए ये आंसर हो जाएगा इसका पोटेशियम। पोटेशियम धातु ठंडे जल के साथ हाइड्रोजन गैस निकालती है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ सामान्य ताप पर क्रिया करती है? सामान्य ताप पर यानी कौन सी वो metal है जो वाटर के साथ नॉर्मल टेम्परेचर पर रिएक्शन कर लेती है, तो वो है सोडियम। कौन सी metal है वो? सोडियम metal है जो रिएक्ट कर लेती है। धातु धातुओं के ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं, किस टाइप की प्रॉपर्टीज होती है उनकी, यानी अम्लीय, यानी जब भी कोई metal ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करती है तो ऑक्साइड का फॉर्मेशन करती है, तो वो अम्लीय नेचर के होते हैं, यानी एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं, एम्फोटेरिक होते हैं या उदासीन होते हैं। किस टाइप के होते हैं ये आपको बताना है। तो ध्यान रखिए जो metal ऑक्साइड होते हैं वो जनरली बेसिक प्रॉपर्टी के होते हैं या क्षारीय होते हैं। नीचे दिए गए किस युगल का मिलान सही है, मिलान देख लेना है, धातु से निर्मित ऑक्साइड, तो अभी हमने देख लिया क्या ये अम्लीय और नीचे इसके और ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो ये हमको देख लेना है कि कौन सा ऑप्शन बिल्कुल आपको सही दिया। तो ऊपर आपने देखा होगा ये कैसे होते हैं, क्षारीय होते हैं। तो एक आंसर टू किस किस में दिया है, एक ही ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर ए में। बाकी ऑप्शंस आप मैच करके इसमें यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। तो ये इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ धातुएं जैसे aluminium, zinc, lead, beryllium, oxygen, oxygen से क्रिया करके ऑक्साइडों का निर्माण करती है। जनरली जो metal से ऑक्सीजन से रिएक्शन करके ऑक्साइड का फॉर्मेशन करती है, तो इनकी प्रॉपर्टीज कैसी होती है, तो ये होते हैं क्षारीय, अभी हमने पढ़ लिया है। आयरन का निम्न में से कौन सा ऑक्साइड आयरन की जलवाष्प से देर तक अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप प्राप्त होता है, यानी आयरन का वो कौन सा ऑक्साइड है जो जब आयरन की रिएक्शन किससे करवाई जाएगी, जलवाष्प से, तो बहुत टाइम तक रिएक्शन करवाई जाएगी जब वो आपको मिलेगा, यानी जब आपको ऑब्टेन होगा। तो वो है यहाँ पर ये सभी ऑक्साइड ही दिए हुए हैं। जनरली ये मिलता है हमें F E two O three, ये काफ़ी टाइम के बाद में ऑब्टेन होता है। निम्न में से कौन सी धातु शीतल और गर्म दोनों दशाओं में जल से क्रिया नहीं करती? चाहे आप ठंडा जल यूज़ करें या गर्म, बट वो रिएक्शन नहीं करेगी। तो अभी सोडियम तो आप पढ़ चुकी हैं, ये रिएक्शन करती है ठंडे जल के साथ में भी। कैल्शियम आपने देखा होगा, चूना, ये रिएक्शन करता है, ये मैग्नीशियम भी करता है। तो ये है आपका आयरन। क्या हो जाएगा यहाँ पर? आयरन रिएक्शन नहीं करता है। जिंक धातु तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl से क्रिया करके जिंक क्लोराइड के अतिरिक्त तो कौन सी गैस निर्मित करती है? तो जब आप HCl यानी जिंक metal को HCl में डीप करेंगे तो ZnCl2 का फॉर्मेशन होगा और इसके साथ ही यहाँ पर और गैस निकलती है, बबल्स के फॉर्म में निकलती है, वो H2 या हाइड्रोजन गैस होती है। सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl तथा सांद्र नाइट्रिक अम्ल HNO3 three two one ratio के इसमें लिया तो क्या बनेगा? इसकी जो प्रकृति होती है वो क्या होती है? तो कठोर होती है, क्षारीय होती है, संक्षारक होती है या मृदु होती है। तो इसकी जो प्रकृति होती है, नेचर होता है, वो संक्षारक यानी कोरोजिव नेचर का ये होता है और इसी को कहा जाता है एक्वारेजिया। क्या कहा जाता है इसको? एक्वारेजिया। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तनु सल्फ्यूरिक अम्ल H2SO4 manganese से अभिक्रिया करके किसका निर्माण करता है? यानी H2SO4 लिया, लेकिन ये ध्यान रखना आपको डाइल्यूट ले रहे हैं यहाँ पर या कंसंट्रेटेड ले रहे हैं। जब मैंगनीज से रिएक्शन कर रहा है तो किसका फॉर्मेशन करेगा? तो ये करेगा MnSO4 का और हाइड्रोजन गैस वापस यहाँ पर रिलीज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेफाइट अधातु है परंतु विद्युत का चालन क्यों दर्शाती है? आपने ये मेटल्स की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी, उसमें एक्सेप्शंस देखा होगा। ये अधातु है लेकिन इसमें कंडक्शन होता है इलेक्ट्रिसिटी का, and it is a good conductor of electricity. So why, क्यों होता है ऐसा? तो देखिए ये जनरली क्यों होगा, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण। तो हमेशा ध्यान रखिए जो फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उन्हीं के कारण हमेशा इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन किसी भी मेटल्स में होता है। तो ये Nonmetal है बट इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, इसी के कारण इसमें इलेक्ट्रिसिटी ईजी वे में कंडक्ट हो सकती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप वीडियो में क्या चेंजेस चाह रहे हैं, नया किस टॉपिक पे वीडियो चाह रहे हैं या इंग्लिश में सेपरेट चाहते हैं आप मुझे, तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और इसकी पीडीएफ फ्री में लेने के लिए Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you, thank you so much.